हे गाइस विलकाम बैक टू माइ चैनल दोस्तो आज मैं रियल मी नरजो 30 का अन्बोक्सिंग करूंगा और इस फोन को मैंने फास्ट हैल में ही बाई कर लिया है और यह 4GB बेरियंट है और इसका प्राइस मेरेको 12,000 परा है एक्सेक्ट प्राइस की बात करो तो 11,999 रूपीज है दोस्तो मुझे लगता है यह फोन 12,000 के अंदर एक बेस्ट फोन है क्योंकि इसके अंदर आपको एक Full HD Plus 90Hz डिस्प्ले और Helio G95 प्रोसेसर है जो कि इस प्राइस पॉइंट में सबसे ज्यादा पावर्फुल प्रोसेसर है किसी भी फोन में आपको इस प्राइस पॉइंट में इस तरह के प्रोसेसर नहीं मिलता है बॉक्स के अंदर ही आपको एक बहुत ही आच्छी क्वालिटी का बैक कोबार भी मिल जाता है और आभी फोन को साइड में राखते है देखते हैं अंदर क्या है दोस्तो इस बॉक्स के अंदर आपको बोड़ा सा चार्जर मिल जाथा है जो कि एक 30 वाट का सुपर फास्ट चार्जर है और इस फोन को इस फोन को चार्ज करने में इस चार्जर से लगभग एक से देर घंटा ही लागेगा पहली नजर में आप देख सकते फोन कितना ब्यूटिफिल है दोस्तो जो कालर शेड है वो अलाग-अलाग एंगल से अलाग-अलाग लग रहा है यह फ्लास्टिक बैक है फिर भी फीट और फिनिश जो है वो बहुत ही आच्छा किया गया है और इस साइड में आपको फिंगर सीम सापोर्ट करता है दोस्तो आप इसमें आप दो सीम के साथ एक मेमरी काड एक साथ यूज़ कर सकते हो जो कि आच्छे बात है और फोन की नीचे की तरब आपको हेड़फोन जैक, माइक्रोफोन और टाइप-C पोड और स्पीकर ग्रिल मिल जाता है फोन को पहली बास आपको एक प्री अप्लाइड इस्किन प्रोटेक्टर भी मिल जाता है जो कि आच्छी बात है और फोन में दोस्तों आपको कुछ ब्लोट और मिल जाता है जो कि आप बाद में इसको अनिस्टल भी कर सकते हो जो कि आच्छी बात है और पीछे की तरब आपको एक 48 मेगापि पिक्सल का फॉन फेसिंग कैमरा मिल जाता है कैमरा क्वालिटी के बाद कुरूँ तो दोस्तो पहले नाजयर में मुझे बहुत ही आच्छा लग रहा है जैसे के आप देख सकते है फोटो बड़ी है शारफ है और कालरफूल भी है और डायनेमिक रेंज भी बहुत ही आच्छा है दोस्तो आप इस फोन के साथ कौन कौन सी फोन का कॉंपरेजन वीडियो देखना चाहते हो कॉमेट में प्लीज जुरूर बाता हिए और इसका जो 16 मेगा पिक्सल की सेल पी है वो भी बहुत बढ़िया है दोस्तो और पोर्ट्रेट मोड भी बहुत ही आच्छे से काम करता है मुझे तो बहुत ही आच्छा लाग रहा है इसका प्राइस की सबसे फोन डेफिनेटली कैमरा अच्छा है इस फोन में आपको सिंगेल स्पिकर मिल जाता है कोई भी डूएल स्पिकर नहीं है एक बास साउंड को चेक कर लेता हूँ दोस्तो इसका जो साउंड क्वालिटी है वो मुझे बिलकुल आच्छा नहीं लगा इस फिकर की क्वालिटी बिलू आबरेज बोलूँगा मैं लेकिन ओवार ओल फोन बहुत ही आच्छा है दोस्तो तो दोस्तो आज के लिए इतना ही दोस्तो प्लीज वीडियो को एक लाइ देखने के लिए तो मिलते हैं आगले वीडियो में